ओम शांति। सुनते हैं थर्टीथ नवंबर 2006 की Avyakt Murli. मुरली का टाइटल है ज्वालामुखी तपस्या द्वारा मैंपन की पूंछ को जलाकर बाप दादा समान बनो, तब समाप्ति समीप आएगी। ज्वालामुखी तपस्या द्वारा मैंपन की पूंछ को जलाकर बाप दादा समान बनो, तब समाप्ति समीप आएगी। आज की मुरली से चार क्वेश्चन। नंबर वन, तीन प्रकार के खाते बच्चों के देखे, कौन से वो तीन खाते हैं? नंबर टू, कौन से मंत्र को यंत्र बना दें तो खजानों का खाता जमा होता जाएगा। नंबर थ्री, समान बनने में कौन सी बात विघ्न है? लास्ट, महावीर की पूंछ को आग लगाने के लिए किस बात की आवश्यकता है? तो सुनते हैं तीस नवंबर छह की Avyakt Murli. ज्वालामुखी तपस्या द्वारा मैपन की पूंछ को जलाकर बापदादा समान बनो, तब समाप्ति समीप आएगी। आज अखुट अविनाशी खजानों के मालिक बाप दादा अपने चारों ओर के संपन्न बच्चों को के जमा का खाता देख रहे हैं। तीन प्रकार के खाते देख रहे हैं। एक है अपने पुरुषार्थ द्वारा श्रेष्ठ प्रारब्ध जमा का खाता, दूसरा है सदा संतुष्ट रहना और संतुष्ट करना, यह संतुष्टता द्वारा दुआओं का खाता। तीसरा है मनसा वाचा कर्मणा संबंध संपर्क द्वारा बेहद के निस्वार्थ सेवा द्वारा पुण्य का खाता। आप सभी भी अपने इन तीन खातों को चेक करते ही हो। यह तीनों खाते जमा कितने हैं, हैं व नहीं हैं, उसकी निशानी है सदा सर्व प्रति स्वयं प्रति संतुष्टता स्वरूप, सर्व प्रति शुभ भावना, शुभ कामना और सदा अपने को खुशनुमा खुश नसीब स्थिति में अनुभव करना। तो चेक करो, दोनों खातों की निशानियां स्वयं में अनुभव होती हैं। इन सर्व खजानों को जमा करने की चाबी है निमित्त भाव, निर्माण भाव और निस्वार्थ भाव। चेक करते जाओ। और चाबी का नंबर पता है, चाबी का नंबर है तीन बिंदी, थ्री डॉट। एक आत्मा बिंदी, दूसरा बाप बिंदी, तीसरा ड्रामा का फुल स्टॉप बिंदी। चाबी तो है ना आप सभी के पास, खजाने को खोलकर देखते रहते हो ना।
इन सभी खजानों की वृद्धि की विधि है दृढ़ता। दृढ़ता होगी तो किसी भी कार्य में संकल्प नहीं चलेगा कि होगा या नहीं होगा। दृढ़ता की स्थिति है कि हुआ ही पड़ा है, बना ही पड़ा है, बनेगा, जमा होगा, नहीं होगा, नहीं। करते तो हैं, होना तो चाहिए, तो भी नहीं, तो तो भी नहीं। दृढ़ता वाला निश्चय बुद्धि निश्चिंत और निश्चित अनुभव करेगा। बाप दादा ने पहले भी सुनाया, अगर ज्यादा से ज्यादा सर्व खजाने का जमा का खाता जमा करना है तो मन मना भाव के मंत्र को यंत्र बना दो, जिससे सदा बाप के साथ और पास रहने का स्वतः अनुभव होगा। पास होना ही है, तीन रूप के पास हैं। एक है पास रहना, दूसरे हैं जो बीता सो पास हुआ, और तीसरे हैं पास विद ऑनर होना। अगर तीनों पा, प्राप्त पास हैं तो आप सबको राज्य अधिकारी बनने की फुल पास है। तो फुल पास ले ली है व लेनी है? जिन्होंने फुल पास ले ली है वह हाथ उठाओ। लेनी नहीं है, ले ली है। पहली लाइन वाले नहीं उठाते, लेनी है आपको। सोचते हैं सभी अभी संपूर्ण नहीं बने इसलिए, लेकिन निश्चय बुद्धि विजयी हैं ही या होना है। अभी तो समय की पुकार, भक्तों की पुकार, अपने मन की आवाज क्या आ रही है? अभी अभी संपन्न और समान बनना ही है। तो यह सोचते हैं बनेंगे, सोचेंगे या करेंगे। अब समय के अनुसार हर समय एवरेडी का पाठ पक्का रहना ही है। जब मेरा बाबा कहा, प्यारा बाबा, मीठा बाबा मानते ही हैं, तो जो प्यारा होता है उसके समान बनना मुश्किल नहीं होता। बाप दादा ने देखा है समय प्रति समय समान बनने में जो विघ्न पड़ता है वह सबके पास प्रसिद्ध शब्द है, सब जानते हैं। <laughs> कौन सा अनुभवी है ना, कौन सा? यह है मैंपन। इसलिए बाप दादा ने पहले भी कहा, जब भी मैं शब्द बोलते हो तो सिर्फ मैं नहीं बोलो, मैं आत्मा जुड़वा शब्द बोलो तो मैं कभी अभिमान ले आता। बॉडी कॉन्शियस वाला मैं, आत्मा वाला नहीं। कभी अभिमान भी लाता तो कभी अपमान भी लाता है, कभी दिल शिकस्त भी बनाता है। इसलिए इन बॉडी कॉन्शियस के मैपन को स्वप्न में भी नहीं आने दो।
बाप दादा ने देखा है स्नेह की सब्जेक्ट में मेजॉरिटी पास है। आप सभी को किसने यहां लाया? सभी चाहे प्लेन में आए हो, चाहे ट्रेन में, चाहे बस में आए हो, लेकिन वास्तव में बाप दादा के स्नेह के विमान में यहाँ पहुंचे हो। तो जैसे स्नेह की सब्जेक्ट में पास हैं, अब यह कमाल करो, समान बनने की सब्जेक्ट में भी पास विद ऑनर बन के दिखाओ। पसंद है समान बनना? पसंद है, पसंद है, लेकिन बनने में थोड़ा मुश्किल है। समान बन जाओ तो समाप्ति सामने आ जाएगी। लेकिन कभी-कभी जो दिल में प्रतिज्ञा करते हो ना, बनना ही है, तो प्रतिज्ञा कमजोर हो जाती और परीक्षा मजबूत हो जाती। चाहते सभी हैं, लेकिन चाहना एक होती है प्रैक्टिकल, दूसरा हो जाता है क्योंकि प्रतिज्ञा करते हो लेकिन दृढ़ता की कमी पड़ जाती है, समानता दूर हो जाती है, समस्या प्रबल हो जाती है। तो अब क्या करेंगे? बाप दादा को एक बात पर बहुत हंसी आ रही है। कौन सी बात? महावीर, लेकिन जैसे शास्त्रों में हनुमान को महावीर भी कहा है, लेकिन पूंछ भी दिखाया। ये पूंछ दिखाया मैंपन का। जब तक महावीर इस पूंछ को नहीं जलाएंगे तो लंका अर्थात पुरानी दुनिया भी समाप्त नहीं होगी। तो अभी इस मैं मैं की पूंछ को जलाओ, तब समाप्ति समीप आएगी। जलाने के लिए ज्वालामुखी तपस्या साधारण याद नहीं, ज्वालामुखी याद की आवश्यकता है। इसलिए ज्वाला देवी की भी यादगार है, शक्तिशाली यादगार। तो सुना क्या करना है? अब ये मन में धुन लगी हुई हो, क्या समान बनना ही है, समाप्ति को समीप लाना ही है। हम्म, आप कहेंगे संगम युग तो बहुत अच्छा है ना, तो समाप्ति क्यों? लेकिन आप बाप समान दयालु कृपालु रहमदिल आत्माएं हो, तो आज की दुखी आत्माएं और भक्त आत्माओं के ऊपर हे रहमदिल आत्माएं रहम करो, मर्सीफुल बनो। दुख बढ़ता जा रहा है, दुखियों पर रहम कर उन्हों को मुक्ति धाम में तो भेजो। सिर्फ वाणी की सेवा नहीं, लेकिन अभी आवश्यकता है मनसा और वाणी की सेवा साथ साथ हो, एक ही समय पर दोनों सेवा साथ हो। सिर्फ चांस मिले सेवा का यह नहीं सोचो, चलते फिरते अपने चेहरे और चलन द्वारा बाप का परिचय देते हुए चलो।
आपका चेहरा बाप का परिचय दे, आपकी चलन बाप को प्रत्यक्ष करती चले, तो ऐसे सदा सेवाधारी भाव। अच्छा, बाबा ने फिर याद प्यार दिया। विशेष बाबा ने कहा, हम्म, अच्छा पहले हाथ उठाओ जो पहली बार ही आए हैं, यह सेवा में भी पहली बार ही आए। अच्छा, बाप दादा कहते भले पधारो, आपके आने की मौसम है। अच्छा अभी बोलो। फिर बाबा ने इंदौर जोन से, सबके हाथ में है ना मेरा बाबा का दिल का शेप में सैंपल है। हाथ तो बहुत अच्छे अच्छे हिला रहे हैं, दिल को भी हिलाना, सिर्फ सदा याद रखना, भूलना नहीं मेरा। अच्छा चांस लिया। बाप दादा सदा कहते हैं हिम्मत रखने वालों को बाप दादा मदम गुणा मदद देता है। तो हिम्मत रखी है, अच्छा किया। इंदौर जोन है, अच्छा इंदौर जोन साकार बाबा का लास्ट स्मृति का स्थान है। अच्छा है, सभी बहुत खुश हो रहे हैं ना, गोल्डन लॉटरी मिली है ना, जोन की सेवा मिलने से सभी सेवाधारियों को छुट्टी मिल जाती है और वैसे संख्या में मिलती है, इतने लाओ, अभी देखो इतने हैं। ये भी जोन जोन को अच्छा चांस है ना, जितने लाने हो लाओ, तो आप सभी को थोड़े समय के लिए पुण्य का खाता कितना बड़ा इकट्ठा हो जाएगा। इकट्ठा हो गया। यज्ञ सेवा दिल से करना अर्थात अपने पुण्य का खाता तीव्र गति से बढ़ाना, क्योंकि संकल्प, समय और शरीर तीनों सफल किया। संकल्प भी चलेगा तो यज्ञ सेवा का समय भी यज्ञ सेवा में व्यतीत हुआ और शरीर भी यज्ञ सेवा में अर्पण किया। तो सेवा है या मेवा है, प्रत्यक्ष फल किसी के पास यज्ञ सेवा करते, हाँ कोई व्यर्थ संकल्प आया, आया किसके पास, खुश रहे और खुशी बांटी। अच्छा, चारों ओर के फिक्र से फारिग, बेफिक्र बादशाहों को सदा बेगमपुर के बादशाह स्वरूप में स्थित रहने वाले बच्चों को सर्व खजानों से संपन्न, रिचेस्ट इन द वर्ल्ड, सर्व बच्चों को सदा उमंग उत्साह के पंखों से उड़ती कला वाले बच्चों को सदा समाप्ति के समीप लाने वाले बाप दादा समान बच्चों को बाप दादा का याद प्यार, दिल की दुआएं, वरदाता के वरदान और नमस्ते। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।